दोस्तों, उत्तर प्रदेश में उमेश पाल हत्याकांड मामले में सियासत तेज हो चुकी है और अब इस पूरे मामले में MAYAWAti, बहन कुमारी MAYAWAti भी कूद पड़ी हैं। MAYAWAti ने क्या कुछ कहा, yogiadityanath को कैसी चुनौती दी है, मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले जान लीजिए कि जिसका एनकाउंटर हुआ है, कहा जा रहा है कि उस्मान परिवार दावा कर रहा है कि उस्मान नहीं विजय चौधरी का हुआ एनकाउंटर, जिसको लेकर रामगोपाल यादव ने भी ट्वीट किया है। कहा है कि प्रयागराज की घटना में असल आरोपी नहीं मिल रहे हैं और दबाव, अ, है कि मारो, जो पकड़ में आ जाएगा उसको मार देंगे। एक दो दिन में अतीक के किसी एक बेटे का, बेटे को ये सरकार मरवा देगी, आप देख लेना। तो देखिए, रामगोपाल यादव यहाँ पर दावा कर रहे हैं कि अतीक अहमद के बेटे का एनकाउंटर हो सकता है। बहुत बड़ा आरोप लगाया गया है। उन्होंने कहा है कि अतीक के दो पढ़ने वाले बेटों को पुलिस ने घटना के पहले ही दिन उठा लिया था। अतीक की पत्नी हाईकोर्ट में गुहार लगा चुकी है कि उसके दोनों बेटों का एनकाउंटर हो सकता है। अब पुलिस यदि एनकाउंटर करती है तो वो फर्जी ही माना जाएगा। तो सियासत चरम पर है। MAYAWAti ने modi को हड़-, अ, YOGI को हड़का दिया है और BSP के बयान से BJP में भूचाल आ चुका है। लेकिन दोस्तों, और क्या कुछ लिखा जा रहा है उमेश पाल हत्याकांड को लेकर, YOGI के राज में कानून व्यवस्था कैसी है उसको लेकर, सूर्य प्रताप सिंह ने एक बार फिर से कटघरे में खड़ा किया है YOGI सरकार को। इलाहाबाद कांड में पेंच फंसे हैं, एनकाउंटर का शिकार होने वाला विजय चौधरी था या उस्मान, ये साफ नहीं है। पत्नी तो मांग में सिंदूर लगाए है। उन्होंने कहा कि पत्नी जो है मांग में सिंदूर लगाए तो वो हिंदू है। राजनीतिक लाभ के लिए विजय को ही, अ, उस्मान, अ, नहीं बना दिया गया, ऐसा आरोप लगाया जा रहा है। क्वेश्चन पूछा गया, क्या राजनीतिक लाभ के लिए उस्मान को, अ, विजय को उस्मान बना दिया गया? ऊपर का मामला लगता है, तभी तो, अ, टहनी पत्ते साफ, जड़ को छूने से परहेज। तंज कसा है सूर्य प्रताप शाही जी ने। एक और विनोद कापड़ी ने ट्वीट किया है, उन्होंने कहा है वो उस्मान चौधरी नहीं था, वो विजय चौधरी था। हिंदू को मुसलमान बनाकर आदित्यनाथ की पुलिस ने उसे क्यों मार डाला, अब मेरा भी एनकाउंटर करवा दो। पत्नी ने बहुत बड़ा सवाल खड़ा किया है। तो उमेश पाल हत्याकांड में कहा जा रहा है कि अतीक अहमद के बेटों का भी एनकाउंटर हो सकता है और जो आरोप लगाया जा रहा है कि जो उस्मान चौधरी नहीं था वो विजय चौधरी था। तो देखिए कैसे एनकाउंटर हो रहा है, किसके किसी घर पर बुलडोजर चल रहा है, आप साफ तौर पर समझ पा रहे होंगे। लेकिन दोस्तों, अब आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, बहन कुमारी MAYAWAti जी ने क्या कुछ कहा है उसको जान लीजिए। उन्होंने, अ, कानून व्यवस्था को लेकर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा कि हमारा राज देखिए, सपा का राज देखिए, जंगल राज था, और, अ, यहाँ जो YOGI सरकार है यहाँ पर गुंडा राज है। MAYAWAti ने आज एक ट्वीट किया है जो मैं आपको पढ़कर सुनाना चाहता हूँ।
मायावती जी लिखती हैं कि प्रयागराज में उमेश पाल हत्याकांड के बाद इस संबंध में काफ़ी आपाधापी में अब तक की गई पुलिस कार्रवाई जो जनता के सामने आई है, उससे लोगों में यूपी में कानून के राज के प्रति भारी संदेह है कि क्या सरकार अपनी विफलताओं पर पर्दा डालने के लिए दूसरा विकास दुबे कांड करेगी। वैसे पुराने राजू पाल हत्याकांड के गवाह उमेश पाल की दिन दहाड़े हुई हत्या को लेकर यूपी सरकार खासकर कानून व्यवस्था को लेकर काफ़ी तनाव में, दबाव में है। किंतु पूरा देश देख रहा है कि क्या सरकार कानून द्वारा कानून के राज पर अमल करेगी या अपराधियों को सड़क पर समाप्त करके अपराधी अपराध रोकेगी। तो यहाँ पर एनकाउंटर को लेकर, बुलडोज़र को लेकर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। दोस्तों, बड़ा सवाल यही है, हाथरस कांड में जो आरोपी थे ठाकुर बताए जा रहे थे, उनके घर पर बुलडोज़र नहीं चलाया गया। लगातार जो पीड़ित परिवार है वो इंतज़ार कर रहा है कि कब बुलडोज़र चलेगा। तो बड़ा सवाल यही है कि आखिर क्या आरोपी का नाम ज़ात देखकर बुलडोज़र या एनकाउंटर होगा, क्योंकि जिसका एनकाउंटर हुआ उसका एनकाउंटर नहीं होना चाहिए था। तो उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी था उस्मान, उसका एनकाउंटर नहीं हुआ, विजय चौधरी का एनकाउंटर हुआ, ऐसे आरोप भी लगाए जा रहे हैं। तो बुलडोज़र का देखिए जो समर्थन कर रहे हैं वो लोग बिल्कुल संविधान के हिसाब से बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि बुलडोज़र आप कैसे किसी के घर पर चला सकते हैं जब आपके देश में संविधान का राज है, कोर्ट है, कानून है, पुलिस है, तो एक प्रक्रिया के तहत आप सज़ा देंगे। आप कैसे किसी को आरोपी घोषित करके उसके घर पर बुलडोज़र चलवा देंगे। वैसे एनकाउंटर भी संविधान के खिलाफ है कहा जाए तो, क्योंकि एनकाउंटर जब आप किसी का कर देते हैं तो वो मामला कोर्ट तक नहीं पहुंचता है। बहुत ही विशेष परिस्थितियों में ही एनकाउंटर करने की छूट की बात जो कानून विशेषज्ञ हैं कहते हैं। तो एनकाउंटर हो या बुलडोज़र हो, दोनों को फ़िलहाल एक ही श्रेणी में रखा जाना चाहिए। आप किसी आरोपी को तय करिए, उसे सज़ा देने का काम कोर्ट का है, ना कि मीडिया का, ना कि किसी एंकर पत्रकार का। यूपी की सरकार, YOGI आदित्यनाथ की सरकार पूरी तरीके से हर मोर्चे पर घिरी हुई है और मायावती ने और एक बार फिर से YOGI सरकार को हड़का दिया है और कहा है कि यहाँ पर गुंडा राज है, पहले जंगल राज था, हमें कानून का राज लाना पड़ेगा। और बहुत सारे जो मूल निवासी हैं, जो आदिवासी हैं, जो दलित हैं, BAHUJAN हैं, वो लगातार कह रहे हैं कि मायावती जी आपने जो ट्वीट किया है वो बहुत बढ़िया ट्वीट किया है और अब आप सत्ता में आ जाइए, क्योंकि लोग इंतज़ार कर रहे हैं, ना तो उन्हें गुंडा राज चाहिए ना तो उन्हें जंगल राज चाहिए, जैसा कि आरोप लगाया जा रहा है। तो अब मायावती के शासन का इंतज़ार यहाँ पर हो रहा है। क्या लगता है जिस तरीके से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, दुर्भावनापूर्ण तरीके से कार्रवाई हो रही है, एनकाउंटर हो रहे हैं, बुलडोज़र चलाए जा रहे हैं, क्या लगता है मायावती का शासन था, मायावती का शासन अच्छा था, अखिलेश का अच्छा था या फिर योगी का अच्छा है? और क्या जिस तरीके से मायावती जी ने ट्वीट किया है, क्या लगता है मायावती जी काफ़ी सक्रियता दिखा रही हैं आजकल, हर एक मुद्दे पर अपनी बेबाक राय रखती हैं। तो बहन कुमारी मायावती जी ने जिस तरीके से योगी सरकार को घेरा है, उससे क्या लगता है बहुजनों को, क्या लगता है आपको, क्या लगता है क्या वाकई एक बार फिर से अब मायावती जी सत्ता में वापसी करेंगी? हमें आपकी राय का इंतजार रहेगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।